आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बावू बनना चाहते हैं या अकाउंटंट आप टेली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेधन है इस वीडियो सिरीस की सभी वीडियो को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमा अनुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट द्वारा टेली कि इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में आप जानेंगे तलपट यानी ट्रायल बलन्स क्या है और लेजर से ट्रायल बलन्स कैसे बनाते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको बताया था लेजर क्या है और जर्नल से लेजर में पोस्टिंग कैसे की जाती है इस वीडियो में आप पहले ये समझेंगे कि Trial Balance क्या है और उसके आवशक्ता क्यों पड़ती है Trial Balance लेजर के सभी अकाउंट से ग्याद किये गए डेबिट तथा क्रेडिट पक्षों के योग के पश्चात निकाले गए अंतर की एक सूची है इसका मतलब ये हुआ कि Trial Balance हमारे द्वारा बनाए गए सभी अकाउंट को समराइज करता है यदि हम से पोस्टिंग में कोई गलतियां हो गई हूँ तो उन्हें भी हम Trial Balance के द्वारा पकड़ सकते हैं Trial Balance के अवशक्ता मुख्य तया दो कारणों से होती है पहला कारण कई बार ऐसा होता है कि हम अपने व्यवसाय का अध्यन करने के लिए सभी खातों की स्थिती एक साथ दिखना चाहते हैं यानि हमारे जितने भी अकाउंट्स हैं उनका जो भी Debit या Credit Balance है वो हम एक साथ एक स्थान पर दिखना चाहते हैं दूसरा कारण है जैसा कि हम जानते हैं डबल एंट्री सिस्टम के सिधानतों के अनुसार प्रत्य ट्रांजेक्शन की दो जग़ एंट्री की जाती है एक Debit पक्ष में दूसरी Credit पक्ष में दोनों पक्षों में लिखी जाने वाली रकम एक ही होती है अब यदि हम ये जानना चाहते हैं कि हमने डबल एंट्री सिस्टम की सहायता से जो जर्नल तयार किया है उसमें या लेजर में जो पोस्टिंग की है उसमें कोई गलती तो नहीं हुई है तो इसके लिए किसी एक स्थान पर सभी खातों के जो भी बैलन्स है जैसे यदि खाते का डेबिट बैलन्स है तो उसे डेबिट साइड में और यदि खाते का क्रेडिट बैलन्स है तो उसको क्रेडिट साइड में लिख लेंगे लिखने के बाद debit और credit side के दोनों पक्षों का जोड नगाने पर वो बराबर होना चाहिए अगर दोनों पक्षों का जोड नहीं मिलता है तो दो बाते हो सकती है पहली या तो हमने जर्नल में दोनों पक्ष में एक समान amount नहीं डाले हैं या जर्नल से लेजर में पोस्टिंग करते वक्त कहीं गलती हो गई है जिसे हम ढूंट कर यानि री चेक करके दूर कर सकते हैं आईए हमने जो लेजर तयार किया है उनमें खातों में जो भी शेश है उसके आधार पर trial balance sheet तयार कर लेते हैं देखिए हमारे capital account में credit balance एक लाख रुपए है तो इसे हम trial balance sheet में credit में लिख लेते हैं अब amount लिखने के बाद लेजर से जिस amount को हमने balance के रूप में लिया है उसे पीला कर देते हैं इससे ये पहचानने में आसानी होगी कि हमने इस खाते का balance trial balance sheet में लिख लिया है इसी तरह cash account में debit balance 86,900 रुपए है तो इसे हम trial balance sheet में debit में लिख देंगे और इसी तरह हम सभी खातों के balance trial balance sheet में लिख देंगे चलिए लेजर्स में चलकर देख लेते हैं कि कोई balance छूटा तो नहीं है देखिए सभी balance पीले दिखाई दे रहे हैं मतलब हमने सभी लेजर्स के balance को trial balance sheet में लिख लिया है अब हम trial balance के दोनों side की जोड लगा कर देख लेते हैं यह देखिए हमारे दोनों पक्षों की जोड पराबर आ रही है इसका मतलब यह हुआ जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था हमने जर्नल में जो entries की हैं उनमें या जर्नल से लेजर में जो पोस्टिंग की है उसमें कोई गलती नहीं हुई है यह काम भी हमेरी टैलीब में अब नहीं करना पड़ता है यह अपने आप हो जाता है अब आप ट्रायल बैलन्स शीट में जो अलग-अलग खाते देख रहे हैं यह अलग-अलग प्रकृति के हैं इनकी प्रकृति समझने के लिए पहले हमें कुछ बातों को समझना होगा हमारे जितने भी खाते होते हैं उन्हें हम चार श्रेणियों में बाढ़ सकते हैं असिट्स, लाइबिलिटीज, इंकम और एक्सपेंसिस वैसे तो हम इन चारों की परिभाशा आपको पहले पता चुके हैं पर यह बहुत ही महतुपूर है इसलिए फिर से देख लेते हैं संपत्ति यानि असिट्स व्यवसाई की ऐसी समस्त वस्तुएं जो व्यवसाई के संचालन में सहायक होती हैं और जिन पर व्यवसाई का स्वामित्व होता है संपत्ति कहलाती हैं ये दो प्रकार की होती हैं स्थाई संपत्तियां और चालू संपत्तियां स्थाई संपत्ति यानि Fixed Assets से आशय उन संपत्तियों से है जो व्यवसाय में दीर ककाल तक रखी जाने वाली होती है यानि जिनका लाब व्यापार में कई वर्षों तक मिलता रहता है और जो पुना विक्रय के लिए नहीं होती है उदारन के लिए जमीन, बिल्डिंग, फरनीचर, कम्प्यूटर, वाहन, मशीन, आदी और चालू संपत्ति से आशय उन संपत्तियों से है जो आम तोर पर एक वर्ष से कम समय में उप्योग की जाती है यानि जो लंबे समय तक व्यापार में नहीं रहती है जैसे नकदी या जिन्हें आसानी से नकदी में बदला जा सके जैसे देंदार, बैंक बलेंस, स्टॉक, इत्यादी अब हम बात करते हैं दायित्व यानि लायबिलिटीज की वे सभे रिंड या लोन जो व्यापार को आन्य व्यक्तियों अथवा अपने स्वामी या स्वामियों को चुकाने होते हैं दायित्व यानि लायबिलिटीज कहलाते हैं ये दो प्रकार के होते हैं स्थाई दायित्व यानि फिक्स लायबिलिटीज और चालू दायत्व याने current liabilities इस्थाई दायत्व से आशे ऐसी देंदारियों से है जिनका भुक्तान दीर्गकाल के पश्चात या व्यापार की समापती पिर करना होता है जैसे दीर्गकालिन रिंड, long term loan, पूंजी, बिल्डिंग या लेंट को गिर्वी रखकर बैंक से लिया हुआ long term loan इत्यादी चालू दायत्व याने current liabilities से आशे ऐसी देंदारियों से है जिनका भुक्तान निकट भविश्य में करना हो प्राय या एक साल से कम समय में चुकाना होती है यानि ये अस्थाई होती है और व्यापार संचालन में घट्ती बढ़ती रहती है जैसे अल्ब कालिन रिंड यानि short term loan, लेंदार, bank loan, cc limit यानि cash credit limit आदी आय यानि income एक व्यक्ति या संगठन की आय यानि income वो धन है जो वो कमाते हैं या प्राप्त करते हैं वैसे आय एक व्यापक शब्द है इसमें लाभ भी शामल रहता है आय दो प्रकारकी होती है प्रत्यक्ष आय यानि direct income इसके अंतरगत ऐसी सभी प्राप्तियां आती हैं जो हमारे मुख्य कारे से प्राप्त होती हैं जैसे व्यापार के स्थिति में यदि आप कुछ बेच रहे हैं तो उसका जो भी मुल्य प्राप्त हो रहा है वो direct income में आएगा मालेजे आपका मुख्य व्यापार कपड़े का है तो कपड़े की सेल्स से होने वाली प्राप्ति आपकी direct income कहलाएगी दूसरी तरह की आय होती है अप्रत्यक्ष आय यानि indirect income मुख्य व्यापसाई के अलावा जो भी income होती है वो अप्रत्यक्ष आय यानि indirect income कहलाती है पर दिये हुए हैं, तो उनका किराया या फिर आपने कुछ रुपया बाजार में उधार दिया हुआ है, तो उससे प्राप्त होने वाला ब्याच आपकी इंडिरेक्ट इंकम कहलाएंगे। पहला है प्रत्यक्ष व्याय यानि डिरेक्ट इक्सपेंसिस, इसके अंतरगर्थ हमारे मुख्य कारे से संबंदे जो भी सीधे खर्च होते हैं, वे आते हैं। कपड़े पर कोई embroidery करते हैं, उसका खर्च, उसे अपनी go down या factory तक पहुचाने के लिए गाड़ी भाड़ा देते हैं, तो ये सब खर्चे आपके direct expenses माने जाएंगे, क्योंकि वे कपड़े को बेचने योगी बनाने में मदद कर रहे हैं। दूसरी तरह का वे है अप्रत्यक्ष वे यानि indirect expenses, इनका संबंद वस्तु के क्रे या उसके निर्मान से ना होकर वस्तु की बिक्री या कार्याले वे से संबंदित होता है। सरल शब्दों में कह सकते हैं मुख्य व्यवसाय से संबंदित जो भी सीधे खर्च होते हैं उनको छोड़कर शेश सभी खर्च इसके अंदर गताते हैं। जैसे व्यवसाई या व्यापार को चलाने में सहयोग करने के लिए जो भी खर्च होते हैं, जैसे ओफिस से संबंदित कर्मचारियों की तनख्वा, ओफिस का बिजली बिल, स्टेशनरी खर्च, टेप्रिसियेशन, इत्यादी. अभी हमने अकाउंट्स की चारों केटिगरीज और उनकी सब केटिगरीज के बारे में समझा, अब हम अपने ट्रायल बैलेंस को उन केटिगरीज और सब केटिगरीज के आधार पर बाट देते हैं, देखिए यहाँ पर खातों की प्रक्रती के आधार पर हमने अपनी ट्रायल balance sheet तयार कर ली है अब आगे बढ़ते हैं हमारा व्यापार अच्छा चल रहा है और इस कारण से हमने कुछ नए खाते और बना लिये हैं देखे current assets में अभी तो ये 8 ही हैं पर अगर ये बहुत ज्यादा हो जाते हैं जैसे 80 या उससे अधिक हो जाएंगे तो cash और bank के खाते तो नाम से ही पहचान में आ जाएंगे पर शेश खातों के बारे में हमें ये समझने में दिक्कत होगी कि इन में से कौन से खाते ऐसे हैं जिने हमने रुप्या उधार दिया है और कौन से ऐसे हैं जिने हमने उधार माल बेचा है बविश में आने वाली इस समस्या का समाधान ये है कि हम इन खातों को छाट कर एक जैसे खातों को एक इस्थान पर रख दे और उनको कुछ नाम दे दे ऐसा करने से हमें खाते किस तरह के हैं ये पहचानने में आसानी हो जाएगी उधारन के लिए अभी अमरे पास करन्ट सेट्स में जो आठ खाते हैं उनमें से एक खाता कैश का है दो बैंक के हैं एक खाता ऐसा है जिसे हमने रुपिया उधार दिया और चार खाते ऐसे हैं जिने हमने उधार माल बेचा है हम इन सभी खातों को हैडिंग दे देते हैं इन हैडिंग्स को हम गुरूप भी कह सकते हैं गुरूप से तातपर्य है एक जसी वस्तूओं या खातों का एक इस्थान पर रखा होना ये देखिए अब हमारी बहुती सुन्दर और समझने में सरल ट्रायल बैलेंशीट बन गई है इसमें अलग-अलग गुरूप बने हुए हैं और उनके अंतरगत हमारे खाते दिखाई पड़ रहे हैं यहां बहुती महत्वपून बात समझने के लिए यह है कि हमने पहले खाते बनाए फिर उन्हें गुरूप के अंदर रख दिया पर tally में इस तरह से नहीं करना होता है tally में group पहले से बने हुए होते हैं हमें सिर्फ उन groups के अंदर खाते खुलना होते हैं इसके बारे में हम detail में chart of accounts वाली वीडियो में बताएंगे tally में हमें trial balance sheet नहीं बनाना होती हम जो transaction record करते हैं उसी के आधार पर tally हमें trial balance sheet बना कर दे देता है इसके बाद वाली वीडियो में हम जानेंगे कि trading and profit and loss account क्या होता है और trial balance sheet के आधार पर उसे कैसे बनाया जाता है